आज की वीडियो हमारे पास है Motorola Edge 50 Pro और साथ में है OnePlus Nord CE 4 और करने वाले इन दोनों फोन का Comparison. जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। टेक्निकली देखा जाए दोनों फोन का Price अलग है। Moto Edge 50 Pro eight GB RAM two fifty six GB के साथ थर्टी वन ट्रिपल नाइन का मिलता है, टू थाउजेंड का कार्ड डिस्काउंट के बाद थर्टी थाउजेंड का मिलता है, तीस हजार। Same time OnePlus Nord C four eight G B RAM और टू फिफ्टी सिक्स स्टोरेज अगर देखते हैं twenty six thousand triple nine rupees का है। इस पे फिफ्टीन हंड्रेड का कार्ड डिस्काउंट है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड का मिलता है। हालांकि इसका eight G B RAM one twenty eight G B storage भी आता है, उसका Price दो हज़ार रुपये और कम है। लेकिन मैंने दोनों फोन को सेलेक्ट पता क्यों किया, दोनों में प्रोसेसर सिमिलर है, Snapdragon seven gen three, L P D D R four X RAM है, स्टोरेज यहाँ पे अलग है। Motorola U F S two point two storage के साथ आता है, वहीं पे OnePlus U F S three point one storage के साथ आता है। तो इस तरीके से इनका टेक्निकली Comparison बिल्कुल किया जा सकता है। और जो फाइव थाउजेंड रुपीज एक्स्ट्रा लेता है मोटोरोला, वहां पे मैं मल्टीपल चीजें एक्स्ट्रा देता है। जैसे Motorola Edge 50 Pro में I P sixty eight proper water and dust resistant मिलता है, हमें यहाँ पे यूएसबी जनरेशन लेटेस्ट वाला थ्री पॉइंट वन मिलता है, हमें यहाँ पे फिफ्टी वोट का वायरलेस चार्जर मिलता है, हमें यहाँ पे कैमरा में अलग से टेलीफोटो लेंस भी मिलता है। तो यहाँ पे वो कॉस्ट ऐड हो जाता है मोटोरोला के साथ। बाकी दोनों फोन नए आए थे, देखते हैं प्रोसेसर वगैरह के साथ, स्टोरेज के साथ क्या कैसे रिजल्ट देखने को मिलता है, कैमरा में क्या फर्क देखने को मिलता है। आप सब्सक्राइब करिए अगर आप नए हैं। मैं Comparison शुरू करता हूँ एक एक करके। जैसे दोनों ही फोन की अगर अनबॉक्सिंग करते हैं तो कंप्लीट अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है। कहने का मतलब चार्जर भी है, बैक कवर भी है और दोनों ही फोन पे स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लगा आता है। बाकी चार्जर में फर्क है, मोटोरोला यहाँ पे 125 वोट की सुपर फास्ट चार्जिंग के साथ आता है और साथ में वन प्लस हंड्रेड वोट की सुपर फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। बाकी याद रखिएगा मोटोरोला का जो एट जीबी वाला वेरियंट है उसमें सिक्सटी एट वोट का फास्ट चार्जर मिलेगा और साथ में वन प्लस में फिफ्टी फाइव हंड्रेड एम एच की battery मिलती है और मोटोरोला हमें forty five hundred M H battery देता है, जिसकी वजह से Motorola Edge 50 Pro ज़्यादा स्लिम फील होता है। और स्ट्रेंज ये लगेगा दोनों फोन का वेट सिमिलर है, 186 ग्राम। अब आप कहेंगे भाई वन प्लस में battery एम एच ज़्यादा है तो इसके इक्वल कैसे हो गया? देखा जाए अगर इसके अंदर ज़्यादा एम एच battery होता ना मोटोरोला में, इसका वेट और ज़्यादा हो जाता, because इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग भी है, मेटल फ्रेम भी है, बट battery एम एच की वजह से वेट सिमिलर है। तो हाँ, यहाँ पे battery बैकअप का एडवांटेज मिलेगा वन प्लस को। बाकी मैंने अपना सिम लगा के जब चेक किया, मैं देखना चाहता था कितना एसओटी आ रहा है, सिक्स आवर के आसपास एसओटी आ रहा है विदाउट gaming. तो फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच के हिसाब से भी मोटोरोला आपका एक दिन निकाल देगा। और दोनों फोन को अगर आप फिजिकली देखते हैं ना, दोनों में डिफरेंस है। मोटोरोला यहाँ पर हमें वीगन लेदर बैग के साथ आता है, इनका वैसे नॉन वेगन लेदर वाला ऑप्शन भी आता है एक। और सेम टाइम जो फ्रेम है वो मेटल का है। वहीं पे हमारे पास जो वन प्लस है इसका फ्रेम और जो बैक साइड है प्लास्टिक यानी कि पॉलीकार्बोनेट है, और दोनों का Display साइज सिमिलर है। अभी Display की बात करेंगे, लेकिन मोटोरोला ज्यादा हैंडी है। रीजन सिंपल है, थोड़ा कॉम्पैक्ट है, आप देख सकते हो लेंथ और ब्रेथ और थिकनेस भी कम है मोटोरोला की। तो दोनों फोन यहाँ पे कंफर्टेबल, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस मोटोरोला ज्यादा कंफर्टेबल साइड है। बाकी एक चीज है जो वन प्लस में मिलता है मोटोरोला में नहीं, वन प्लस में हमें I R blaster मिलता है। तो जिन डिवाइसेस में I R blaster control होता है जैसे एसी वगैरह, तो उसे कंट्रोल कर सकते हैं। मोटोरोला में ये नहीं मिलता। मोटोरोला में नॉइस कैंसिलेशन के लिए एक्स्ट्रा माइक दे रखा है, ट्रिपल माइक है। और सिम स्लॉट यहाँ पे मोटोरोला में डुअल सिम, दो सिम लगा सकते हैं आप, और वन प्लस में हाइब्रिड है यानी कि दो सिम या फिर एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। थ्री पॉइंट फाइव एम जैक दोनों में नहीं मिलता। और जब आप टाइपिंग करते हैं जो हैप्टिक मोटर है आसान करके समझाता हूँ, वन प्लस का ज़्यादा सॉलिड है और UI में कई जगह ज़्यादा इंप्लीमेंट कर रखा है। सेम टाइम जो मोटोरोला का है वो उतना सॉलिड फील नहीं कराता, लेकिन जो नॉर्मल वाइब्रेशन मोटर आता है ना उससे ज़्यादा सॉलिड फील कराएगा। Connectivity के लिए यहाँ पे दोनों फोन 5G phone है, जाहिर सी बात है, लेकिन यहाँ पे Connectivity के लिए मोटोरोला में 15 5G बैंड है, वन प्लस में 7 5G बैंड है। बाकी दोनों ही फोन में कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिल जाएगा। और मैंने चेक किया VoNR दोनों में शो नहीं कर रहा अभी, हालांकि मोटोरोला में VoNR का ऑप्शन है, ये मैंने पहले वीडियो में बताया था आपको। और बाकी 5G प्लस भी शो करता है मोटोरोला। एंड सेम टाइम अगर स्पीकर की बात करें, दोनों ही फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर है और दोनों लाउड इनफ है। बाकी मोटोरोला में यहाँ हमें डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, तो अगर आप ईयरबड्स या फिर ईयरफोन कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। इनफैक्ट मोटोरोला में यहाँ पे आपको स्पेशल ऑडियो का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो इस मामले में एक्सपीरियंस आपका इंप्रूव हो जाता है मोटोरोला के साथ। और अगर बात करें Display की, सबसे बड़ा डिफरेंस है Oneplus Flat Display के साथ आता है और मोटोरोला Curve Display के साथ आता है, तो आपकी पर्सनल पसंद हो सकती है। बाकी दोनों Display का जो साइज है 6.7 इंच है दो के दोनों। मोटोरोला यहाँ पे फुल एच डी प्लस प्लस यानी कि 1.5 के एक POLED Display है। Same time OnePlus full H D plus एक एमोलेड Display है। मोटोरोला के रिफ्रेश रेट आपको 144 हर्ट्ज मिलता है और वन प्लस में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलता है। पहले मोटोरोला का मैंने फोन चेक किया तो उसमें 144 हर्ट्ज में क्या था, वो UI स्क्रॉल होता था, कोई एप्लीकेशन सपोर्ट नहीं करता था। बट अभी क्या है, कई सारी एप्लीकेशन भी मोटोरोला में 144 हर्ट्ज तक शो करती हैं। दोनों स्मूथ फील करते हैं, बस 144 हर्ट्ज स्लाइटली और स्मूदर साइड जाएगा। बाकी कई चीजें चेक करी मैंने, जैसे कि on paper Motorola 2000 nits display brightness के साथ आता है, ये पीक ब्राइटनेस नंबर है, और वन प्लस 1100 निट्स। इंडोर में तो दोनों Display काफी ब्राइट है, बट हाँ आउटडोर में वो नंबर ऑफ निट्स का फर्क दिखता है। मोटोरोला की Display ज्यादा ब्राइट फील कराती है। दोनों में इन Display फिंगरप्रिंट स्कैनर है, दोनों ऑप्टिकल है, दोनों में ही बॉटम यानी कि नीचे की साइड दे रखा है। दोनों में आप एचडीआर वीडियो प्ले कर सकते हैं यूट्यूब पे, बट 4K क्वालिटी पे अगर आप प्ले करेंगे तो फ्रेम स्किप करते हैं। 2K या फुल एचडी पे अगर आप एचडीआर वीडियो प्ले करते हैं तो दोनों स्मूथ प्ले कर देते हैं, और 4K वीडियो आपका जो नॉन एचडीआर है वो दोनों में स्मूथ प्ले होता है। बाकी एक चीज है मोटोरोला को यहाँ पे फिक्स करना चाहिए, Motorola Edge 50 Pro में नेटफ्लिक्स पे एचडीआर वीडियो सपोर्ट नहीं है, जबकि वन प्लस में है। बाकी मोटोरोला पेंटोन वैलिडेट Display के साथ भी आता है। कलर्स मुझे दोनों Display के काफी अच्छे लगे। मोटोरोला के कलर्स के साथ मुझे स्लाइटली बेटर कॉन्ट्रास्ट रेशियो नजर आता है, जो कलर्स आते हैं बेटर नजर आते हैं मोटोरोला के Display पे इन रियल लाइफ। बाकी दोनों ही फोन के बारे में ऑफिशियल Display प्रोटेक्शन के बारे में मुझे नहीं पता, क्योंकि दोनों ने मेंशन नहीं किया हुआ है। और जब बात आती है दोनों की Performance डिपार्टमेंट का, जैसे मैंने कहा दोनों में आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर मिलता है, दोनों में आपको L P D D R four X RAM मिलता है। स्टोरेज यहाँ पे अलग है, मोटोरोला यूएफएस 2.2 के साथ आता है, वन प्लस यहाँ पे यूएफएस 3.1 स्टोरेज के साथ आता है। बाकी इन रियल वर्ल्ड सबसे पहले एक काम करते हैं, दोनों का एक Speed Test हो जाए रियल टाइम में।
अभी तो यहाँ पे रिसेंट एप्लीकेशन में एप्लीकेशंस है, अगर मैं इनको ओपन करूँ, प्ले स्टोर, ये रहा फ़ोटोज़, उसके बाद ये है यूट्यूब म्यूज़िक, सेटिंग, उसके बाद इंस्टाग्राम, दोनों मतलब एकदम फास्ट आप देख रहे हो। उसके बाद अगर मैं इनको ना क्लियर कर देता हूँ रिसेंट एप्लीकेशन को, क्लोज ऑल, तो यहाँ पे अभी रिसेंट एप्लीकेशन में कुछ नहीं है। अब ओपन करते हैं एक एक करके, ये दोनों का सेटिंग इसमें थोड़ा पहले ओपन हुआ। यहाँ पे यूट्यूब म्यूज़िक, इसमें ये थोड़ा पहले ओपन हुआ। यहाँ पे फ़ोटोज़, सिमिलर, यहाँ पे प्ले स्टोर, इसमें हल्का सा पहले वो मोटो में था ओपन। यहाँ पे Instagram सिमिलर हल्का सा पहले लोड हुआ। उसके बाद ये है Twitter, काइंड ऑफ सिमिलर। उसके बाद ये है BGMI। यस, मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा तो हल्का सा पहले यहाँ पर मोटो में लोड हुआ है। मैं क्रोम ओपन करता हूँ, इसमें हल्का सा पहले लोड हो गया मोटो में। ऐसा नहीं कि इसके अंदर UFS 3.1 है, इसके अंदर 2.2 है, तो डे टू डे लाइफ में ज़्यादा फ़र्क है। आप खुद देख सकते हो चीज़ें जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट फील कराती है यहाँ पर।
और मैंने स्टोरेज टेस्ट भी रन किया। यहाँ पे अगर आप देखोगे रीड स्पीड वन प्लस में UFS 3.1 की वजह से थोड़ा ज़्यादा आता है, लेकिन जो राइट स्पीड है मोटोरोला में ज़्यादा आ रहा है। और ये मैंने एक बार नहीं मल्टीपल टाइम टेस्ट किया। इनफैक्ट मैंने मोटोरोला का ही Edge 50 Pro इनके एज 40 से कंपेयर किया, सिर्फ Speed Test, क्योंकि उसके अंदर UFS 3.1 है। तो आप देखेंगे इनका UFS 2.2 इन्होंने कुछ तो किया है जिसकी वजह से स्कोर अच्छे लेकर आता है UFS 2.2 होने के बावजूद। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि UFS 3.1 को पीछे करके कहीं और निकल गया ये, बट 2.2 काफी अच्छे से काम कर रहा है। मैंने इसमें वैसे गेम प्ले भी करके देखा, दोनों gaming फोन नहीं है क्योंकि दोनों के रेट में अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं जिनको स्पेशली गेम खेलना है। लेकिन कभी कभी गेम खेलते हो आप बिल्कुल गेम खेल सकते हो, BGMI में 60 FPS ऑप्शन मिल जाता है। इन रियल लाइफ मुझे वन प्लस में BGMI गेम प्ले थोड़ा ज्यादा स्मूथ फील हुआ। सेम टाइम जो UI स्क्रोलिंग है, एनिमेशन है, और कोई एप्लीकेशन ओपन कर रहा हूँ, क्लोज कर रहा हूँ, वो जो एनिमेशन आ रहा है ना वो Motorola Edge 50 Pro में काफ़ी फास्ट फील करा रहा है। बाकी Software डिपार्टमेंट में दोनों ही फोन एंड्रॉइड 14 के साथ आते हैं। इन फ्यूचर वन प्लस हमें दो साल का एंड्रॉइड और तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट देगा। सेम टाइम हमें जो मोटोरोला है ये हमें एक साल एक्स्ट्रा यानी कि तीन साल का एंड्रॉइड अपडेट, चार साल का सिक्योरिटी अपडेट देगा। और मोटोरोला के अपडेट थोड़े लेट हो जाते हैं, मोटोरोला को अपडेट पे ज़्यादा बेटर काम करना होगा। बाकी वादा इन्होंने एक्स्ट्रा किया हुआ वन प्लस से। बाकी दोनों UI काफ़ी क्लीन है। मोटोरोला यहाँ पर इस बार नए हेलो UI के साथ आता है और वन प्लस हमारा वही Oxygen OS। हालांकि मैंने OnePlus Nord CE4 में एक चीज देखा, इसके अंदर दो तीन एक्स्ट्रा एप्लीकेशन आए थे, अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। और अगर UI एक्सपीरियंस की बात करें तो आपको पता ही है Oxygen OS में काफी सारे फीचर्स तो आपको मिलते ही मिलते हैं, चाहे ऐप लॉक हो, डुअल ऐप हो, अगर आपने कलर ओएस या फिर रियलमी UI यूज़ किया होगा तो आप बिल्कुल रिलेट कर सकते हैं। सेम टाइम जो मोटोरोला में हेलो UI मिलता है इस बार, फीचर्स इसमें भी काफी सारे मिल जाएंगे। क्लीन एंड्रॉइड है बट फीचर्स की कमी नहीं होती नॉर्मली। बल्कि अगर आप कोई ऐसे यूजर हैं जो कि डेस्क पे काम करते हैं, पीसी के साथ काम करते हैं, तो रेडी फॉर भी मिल जाएगा। आप इसको अपने टीवी या फिर लैपटॉप से वायर या वायरलेस कनेक्ट कर सकते हैं, चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं। इनफैक्ट कोई एप्लीकेशन जैसे मुझे फोन से लैपटॉप में ओपन करना है, ऐसे स्वाइप कर देता हूँ तो वहाँ ओपन हो जाता है। और मोटो सिक्योर का यूज करके आप डुअल ऐप क्रिएट कर सकते हैं, पासवर्ड भी लगा सकते हैं एप्लीकेशंस पे। और मैंने एक और चीज चेंज किया हेलो UI के साथ, कंट्रोल सेंटर देख रहे हो आप, ये अलग नहीं हो गया है। तो अभी ये वाला जो जैसे हाइपर ओएस या फिर आप कह सकते हो आईफोन वाला कंट्रोल सेंटर, उसका मिक्सचर है लेटेस्ट वाला।
और आप चाहें तो क्लासिक नॉर्मल वाला जो क्लीन एंड्रॉइड में होता है वो भी सेट कर सकते हैं, तो वो आपके पसंद के ऊपर है। जैसे मैंने ये सेट कर दिया, मुझे ज़्यादा ईजी लगता है इसको एक्सेस करना। और मैंने यहाँ पे चेक किया, मोटोरोला के साथ आपको ऑलवेज ऑन Display का ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ पे टैप करके आप अपना टाइम और नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं, या फिर एज लाइटनिंग का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी यहाँ पर वन प्लस के साथ हमें ऑलवेज ऑन Display का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अब बात करने वाले कैमरा की। दोनों में कैमरा मेगापिक्सल आपके सामने है अलग अलग। मेन कैमरा तो दोनों में 50 मेगापिक्सल है, लेकिन अल्ट्रा वाइड यहाँ पे वन प्लस में 8 मेगापिक्सल है और मोटोरोला हमें 13 मेगापिक्सल देता है। यही मैक्रो का काम भी करेगा और मोटोरोला हमें एक्स्ट्रा एक टेलीफोटो लेंस भी देता है 3x जूम के साथ। बाकी डिजिटली आप 30x तक जूम कर सकते हो इसको। वन प्लस आपका 20x तक डिजिटली जूम करेगा मेन कैमरा को। मैंने वीडियो टेस्ट से शुरू किया, दोनों ही फोन यहाँ पे 4K 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे मोटोरोला में जो कलर्स आते हैं वो सैचुरेटेड साइड है, और मैंने नोटिस किया आपको मोटोरोला में 4K क्वालिटी पर स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है, वन प्लस में नहीं मिलता। और जितना मैंने टेस्ट किया दोनों ही फोन आपको एवरेज से थोड़ा बेटर वीडियो क्वालिटी देते हैं, बेस्ट वीडियो क्वालिटी नहीं देते। बाकी आपको फर्क मैं बता सकता हूँ, जैसे मैंने कलर्स का बताया, या फिर मोटोरोला में लो लाइट अगर होती है, इसका अपर्चर एक्चुअली f1.4 है मेन कैमरे का, शायद ये रीजन होगा, ये ज्यादा बेटर थोड़ा सा डिटेल कैप्चर करता है, आपको नोटिस हो जाएगा यहाँ पर। और सेम टाइम अगर बात करें फोटोज की, तो सबसे पहले पोर्ट्रेट से शुरू करें। आपको पता ही है यहाँ पे अलग से मोटोरोला में टेलीफोटो लेंस जो मिलता है, तो वन प्लस में आपको वन एक्स पे सिंपल पोर्ट्रेट फोटो क्लिक करेंगे और मोटोरोला में आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। ये मेन कैमरे को तीन तरीके से 24, 35, 50 mm पे और टेलीफोटो यूज करके 85 mm पे फोटो क्लिक कर सकता है। तो आप अपने हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से पोर्ट्रेट सेलेक्ट कर सकते हैं और वो रिजल्ट दिखता है। पोर्ट्रेट के मामले में मैंने मल्टीपल फोटोज क्लिक किए हैं, यहाँ पर मोटोरोला का पोर्ट्रेट ज्यादा बेटर आता है। और पोर्ट्रेट के अलावा हटके बात करें तो मैंने काफी सारी फोटोज क्लिक करके देखी है, इनसे अलग अलग सिचुएशन में आप देख भी सकते हो। कलर डिफरेंस तो आपके सामने नोटिस हो रहा होगा। जैसे कि सबसे पहले मोटोरोला यहाँ पे आपको सैचुरेटेड कलर देता है, थोड़े से ग्रीन कलर को बूस्ट कर देता है, तो थोड़े से social media ready type colour लग सकते हैं आपको मोटोरोला वाले, डिपेंड करता है आप कैसे कलर पसंद करते हैं। सेम टाइम वन प्लस यहाँ पे ज्यादा नेचुरल वैसा कलर देता है, आपके सामने ही है। बाकी डिफरेंसेस की बात करें, सबसे पहले ultra wide angle camera, day light में दोनों से अच्छी फोटोज आ जाती है। लो लाइट में जब टेक्सचर वगैरह होता है ना छोटा छोटा, क्योंकि थर्टीन मेगापिक्सल है मोटोरोला में, तो स्लाइटली बेटर डिटेल नोटिस हो जाता है कहीं कहीं। और जो थ्री एक्स पे अगर आप जूम करते हो, टेलीफोटो लेंस है, तो थ्री एक्स पे वो थोड़ा बेटर डिटेल देगा मोटोरोला। बाकी दोनों ही फोन फोटोज में डायनेमिक रेंज बैलेंस कर लेते हैं, डिटेल्स भी इनफ मिल जाती है फोटोज में, और लो लाइट में लाइट भी बैलेंस कर लेते हैं दोनों। एक फर्क दिख सकता है आपको, जहां लो लाइट होगी तो जैसे रोड पे टेक्सचर या कहीं पे लाइट बेटर कैप्चर करता है मोटोरोला। बाकी सेल्फी फोटोज मुझे दोनों की ठीक लगी। यहाँ पे मेगापिक्सल काफी अलग है, 50 मेगापिक्सल मोटोरोला में है, 16 मेगापिक्सल वन प्लस में है। वही फर्क है कि सेल्फी में मोटोरोला 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, वन प्लस 1080p ही करेगा सिर्फ।
यस दोस्तों, भाई तो ये है सेल्फी वीडियो। कलर्स थोड़े अच्छे लग रहे हैं मेरे को मोटोरोला के, बेसिकली स्किन टोन वगैरह यहाँ पे देखो।
1080p 30 FPS तक वन प्लस में शूट कर सकते हैं और
मोटोरोला में यहाँ पर हम शूट कर सकते हैं 4K quality तक। तो कुछ ऐसी सी वीडियो क्वालिटी मिलने वाली है। ऑडियो क्वालिटी तो आप सुन ही रहे होंगे, मैं बीच बीच में स्विच कर दूंगा, यहाँ पे ना ऑडियो का आइकन आ जाएगा जिसकी ऑडियो आपको सुनाई देगी यहाँ पर। आई होप मैंने सारे पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर किए होंगे। अगर मैं Conclusion की बात करूं, डिपेंड करता है आप कैसे देखते हैं दोनों फोन को। सबसे पहले आपको पता है कि OnePlus का Price काफी कम है, तो जिनका बजट कम है OnePlus Nord CE 4 उनको टारगेट करता है। जिनको OnePlus का फोन पसंद है, Oxygen OS है, थोड़ा Software अपडेट भी टाइमली मिलेंगे और OnePlus के साथ battery बैकअप थोड़ा और बेटर मिलेगा। बट सेम टाइम अगर आपका बजट दोनों का एक्स्ट्रा फाइव थाउजेंड पे कर सकते हैं आप, तो मोटोरोला के साथ हमें वही कई चीजें एक्स्ट्रा मिलती हैं जिसकी वजह से बेटर डील बन जाएगा इन दोनों में। जैसे मोटोरोला में आपको बेटर I P sixty eight rating भी मिलता है, सेम टाइम जो Software है और जो एनिमेशन है उसके अंदर काफी फास्ट फील कराता है Motorola Edge 50 Pro। और फोटोज अगर आप ज्यादा क्लिक करते हैं, बेटर पोर्ट्रेट फोटोज ले सकता है ये और बेटर लो लाइट फोटोज ले सकता है। और अगर आप पीसी वगैरह यूज करते हैं तो रेडी फॉर कुछ एक्स्ट्रा Software फीचर्स भी मिल जाते हैं। और पर्सनली मोटोरोला का डिजाइन भी अट्रैक्टिव लग रहा है। हालांकि मुझे लगता है जो इसका ब्लैक कलर आता है Motorola Edge 50 Pro का, वो और बेटर लगेगा मेरे पसंद में। ये कलर थोड़ा सब्जेक्टिव हो सकता है। तो ये सब रीजन है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।